फ्रेंड्स, अगर आप रोटी सब्ज़ी खा के बोर हो गए ना तो इसे एक बार ट्राई कीजिए, बहुत ही जल्दी बन जाती है और इसके लिए हमें कोई चीज़ को शोक करने की ज़रूरत नहीं थी, बिल्कुल इंस्टेंटली रेडी हो जाती है। इसके लिए मैंने पीनट की चटनी बनाई तो ये बहुत ही सुपर सॉफ्ट रेसिपी और साथ में बहुत ही हेल्दी, इसे हम बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं।
तो hello friends, welcome back to my channel Priya yummy food. तो हम आज की हमारी रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस सुपर सॉफ्ट और हेल्दी रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले ना चलिए बैटर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं एक कप मखाना ली हूँ और इस मेज़रमेंट बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और आधे कप यहाँ मैं सूजी डाल रही हूँ, उसका भी आधा मैं पोहा डाल रही हूँ, वन फोर्थ समझिए। और आधी कप मैं यहाँ पे डालूँगी दही, जो कर्ड होता है ना, मैं यहाँ फ्रेश फ्रेश कर्ड यूज़ कर रही हूँ। और आधी कप पानी डालूँगी। तो पानी थोड़ा कम था इसलिए मैंने थोड़ा और डाल दिया। और इसे अब हम अदरक हरी मिर्च बिल्कुल ऑप्शनल है, डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो पेस्ट हमारा रेडी हो गया। इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करके 10 मिनट के लिए हम रेस्ट पे छोड़ देते हैं। इसमें कोई इनो कोई सोडा की ज़रूरत नहीं है, फिर भी बहुत सुपर सॉफ्ट बन के रेडी होती है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ। इसे व्रत वाले में भी हम यूज़ कर सकते हैं, व्रत में के जो लोग हैं ना वो भी इसमें खा सकते हैं। और इसे मिक्स करके 10 मिनट साइड करेंगे, इसके लिए चटनी प्रिपेयर करेंगे। तो जार में मैं डालूँगी यहाँ पे दही। दही अपना चटनी आपको जितना बनाना है उसकी क्वांटिटी के हिसाब से ले लें। भुना हुआ मूंगफली, अदरक, हरी मिर्च, भुना हुआ जीरे का पाउडर, नमक, नींबू पसंद है तो थोड़ा सा नींबू डाल दीजिए, नहीं तो थोड़ी सी धनिया की पत्ती यहाँ पर डाल दीजिए, इसे ग्राइंड कर लीजिए। हमारी ये सुपर सॉफ्ट चटनी, टेस्टी चटनी बनके रेडी हो गई है। अब इसमें सुपर सा तड़का लगाना है। ये रेसिपी ना बिल्कुल सुपर से ऊपर है, मतलब कि क्या ही बताऊँ, बहुत ही टेस्टी बनी थी। और मतलब सुबह बच्चों को लंच बॉक्स के लिए ना बहुत ही ईजी रेसिपी है, हम फटाफट इसे बना के बच्चों को दे सकते हैं। मतलब हेल्दी तो है ये, साथ में बहुत ही ईज़िली ईजी रेसिपी है। तो तड़का में मैंने यहाँ पे देखा आपने तेल ऑयल में करी लीव्स डाला, मिर्ची डाला, राई डाला, थोड़ी सी मिर्ची के पाउडर डाल के इसे अच्छे से तड़का लगा लेंगे। तो चटनी भी अब हमारी रेडी हो गई है। तो चलिए ये रहा हमारा बैटर, इसे अच्छे से बस मिक्स कर लेना है। No Eno no soda, without मतलब इनो सोडा ये बहुत ही अच्छे से बन के रेडी होती है, बिल्कुल सॉफ्ट होती है। तो चलिए इसे पैन पे डालेंगे, पैन फैला देंगे, बहुत आराम से फैल रही है, आप देख सकते हैं। तो इसको फैला के जब थोड़ी देर छोड़ के इसके बाद इसके ऊपर हम ऑयल डालेंगे। तो ऑयल भी बिल्कुल कम ही जाता है, आपने देखा मैंने एक चम्मच ऑयल डाला है बस। तो ऑयल डाल के इसे दो से तीन मिनट एक साइड अच्छे से क्रिस्पी होने चाहिए, मतलब क्रिस्पी ये नहीं होता, बिल्कुल सॉफ्ट होता है फ्रेंड। इस पर ये मैं पाउडर डाल रही हूँ, पूरी तरह से ऑप्शनल है, ये साउथ में डोसा के ऊपर लोग डालते हैं। इसकी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आप लोगों को दूंगी, इसे टेस्टी होता है। और अब हमारा देखते हैं मखाने का डोसा बन के रेडी है, बहुत ही सुपर सॉफ्ट डोसा। ये लंच बॉक्स के लिए बहुत ही मतलब अच्छी रेसिपी है। मैं अपने बेटे को लंच बॉक्स में देती हूँ ना तो उसे मज़ा ही आ जाता है, क्योंकि एक तो टेस्टी भी होती है और मुझे भी ईजी होता है बनाने में। इसके साथ मैं चटनी सर्व की थी, आप चाहो तो नारियल की, पीनट की, जिस चीज़ की भी चटनी यहाँ पे चाहो इसके साथ सर्व कर सकते हो। कितना ये सॉफ्ट है आप देख सकते हैं।